हेलो बच्चों, आज हम क्लास फोर की इंग्लिश की worksheet फोर करेंगे। बच्चों, इस worksheet में आपकी इंग्लिश की बुक का chapter the little fir tree के क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो चलो बच्चों, अपने इस चैप्टर के क्वेश्चंस के आंसर लिखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है I feel angry when. मुझे एक फेस बना हुआ जो बीच में दे रखा है ना, वो फेस है एंग्री का। जब हम गुस्सा होते हैं तो हम ऐसी ही शक्ल बना लेते हैं ना, जैसे स्माइली में बनी हुई है। तो I feel angry when, मैं बहुत गुस्सा होता हूँ जब मदर स्कोल्ड मी, मेरी मम्मी मुझे मारती है या डांटती है। नेक्स्ट हमें खुद लिखने हैं। मैंने लिखा हुआ है my sibling and I fight, जब मैं और मेरे भाई बहन लड़ाई करते हैं तब मैं गुस्सा होता हूँ। जब I loss a game, जब मैं एक गेम हार जाता हूँ तब भी मैं गुस्सा होता हूँ। आपको गुस्सा जब भी आता हो उसके बारे में यहाँ पर लिख लेना। जैसे मैंने लिखा है कि जब मैं अपने भाई बहनों से लड़ती हूँ तब मुझे गुस्सा आता है, या मैं कोई गेम हार जाती हूँ तब मुझे गुस्सा आता है। नेक्स्ट है I feel, ये जो स्माइली बना हुआ है ना, ये सरप्राइज्ड का है। सरप्राइज्ड मतलब आश्चर्यचकित हो जाना। मैं आश्चर्यचकित यानी सरप्राइज्ड हो जाती हूँ when I get gift, जब मुझे एक गिफ्ट मिलता है। My parents come to my school, मेरे जो माता पिता है वो मेरे स्कूल आते हैं तब मैं एकदम सरप्राइज हो जाती हूँ कि मेरे मम्मी पापा स्कूल आए हैं। Next, my sister make good food, और जब मेरी बहन बहुत अच्छा खाना बनाती है जब भी, तब भी मैं सरप्राइज हो जाती हूँ यानी आश्चर्यचकित हो जाती हूँ, हैरान हो जाती हूँ। सेकंड क्वेश्चन है ऑब्जर्व द पिक्चर केयरफुली, हमें इस पिक्चर को देखना है एंड डिस्क्राइब it, और इसे डिस्क्राइब करना है, इसके बारे में बताना है। यूज द गिवन क्लूज, इसके लिए हमें क्लूज भी दिए गए हैं। बच्चों पिक्चर में देखो, पिक्चर में एक गार्डन दिखाया गया है जिसमें कुछ बच्चे पिकनिक मना रहे हैं। बच्चों में दो लड़कियां हैं और तीन लड़के हैं, यानी टू गर्ल्स है और थ्री बॉयज है। बहुत सारे ट्री है गार्डन में, साथ में सामने हट भी दिखाई दे रही है यानी झोपड़ी भी दिखाई दे रही है। जो गार्डन है वो बिल्कुल क्लीन है। जो ट्री है वो ऊंचे हैं यानी टॉल है। पिक्चर को ऑब्जर्व करने के बाद चलो अब इस सेंटेंसेस को फिल करते हैं। फर्स्ट है there are dash girls enjoying in the picture. जो पिक्चर है उसमें कितनी गर्ल्स एंजॉय कर रही हैं?
टू गर्ल्स है, दो लड़कियां हैं ना, तो यहाँ पर टू आ जाएगा। नेक्स्ट है a dash tree standing in the garden. Garden में कैसा पेड़ खड़ा हुआ है? ऊंचा यानी टॉल ट्री खड़ा हुआ है। नेक्स्ट है people are eating dash food. जो लोग हैं वो कैसा खाना खा रहे हैं? टेस्टी खाना खा रहे हैं। Next, girls are wearing beautiful dresses. जो गर्ल्स हैं उन्होंने बहुत सुंदर ड्रेसेस पहनी हुई है। Next, the garden is looking very clean. जो गार्डन है वो कैसा दिख रहा है? साफ सुथरा दिख रहा है, क्लीन दिख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है observe the pictures, write the opposite of the given words. हमें पिक्चर्स को देखना है और इनके अपोजिट लिखने हैं, यानी अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं, विलोम शब्द लिखने हैं। अपोजिट वर्ड्स होते हैं विलोम शब्द यानी उल्टे शब्द। जैसे पहली पिक्चर में एक लड़की सीसॉ झूला झूल रही है जिसमें वो अकेली है और बैठी हुई है वजन के साथ, और दूसरी साइड एक एप्पल रखा हुआ है। तो जो लड़की है वो हैवी है और एप्पल लाइट है। हैवी मतलब भारी, लाइट मतलब हल्का। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक खिड़की में सूरज निकला हुआ है यानी मॉर्निंग है, और दूसरी खिड़की में चांद तारे हैं यानी इवनिंग हो गई है। मॉर्निंग मतलब सुबह, इवनिंग मतलब शाम। मॉर्निंग और इवनिंग भी अपोजिट होते हैं। एक स्माइली फेस बना हुआ है और दूसरा सैड फेस बना हुआ है, यानी एक खुश है और एक दुखी है। तो हैप्पी और सैड, हैप्पी मतलब खुश, सैड मतलब दुख। नेक्स्ट, एक शर्ट का आगे का हिस्सा दिखाया गया है और दूसरी पिक्चर में शर्ट का पीछे का हिस्सा दिखाया गया है। तो ये अपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे फ्रंट बैक। फ्रंट मतलब आगे के हिस्से को कहते हैं, बैक मतलब पीछे के हिस्से को कहते हैं। नेक्स्ट में बल्ब दिखाया गया है जो कि जल रहा है और दूसरी वाली साइड में बल्ब बंद है। तो इनका अपोजिट वर्ड हो जाएगा ब्राइट डल। ब्राइट मतलब तेज रोशनी देना, डल मतलब धीरे रोशनी देना। नेक्स्ट है जिसमें हमें टर्टल दिखाया गया है और रैबिट दिखाया गया है। टर्टल मतलब कछुआ, रैबिट मतलब खरगोश। अब टर्टल कैसा होता है? स्लो, और रैबिट फास्ट होता है यानी तेज होता है। तो अपोजिट वर्ड हो जाएंगे स्लो फास्ट। स्लो मतलब धीरे, फास्ट मतलब तेज। फोर्थ क्वेश्चन है complete the sentence with the help of words from the clue box. हमें इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। बॉक्सेस में हमें कुछ वर्ड्स भी दे रखे हैं क्लू के रूप में।
सेंटेंस क्या है? The name of the magician was dash. हमारी जो स्टोरी थी उसमें मैजिशियन यानी जादूगर का नाम क्या था? शेट्टी। क्लू बॉक्स में देखो शेट्टी लिखा भी है। नेक्स्ट है leaves of little fir tree were like. जो लिटिल फिर ट्री था उसकी लीव्स कैसी थी? निडल जैसी। निडल मतलब सुइयों जैसी। सी है dash ate the green leaves of the fir tree. कौन ग्रीन लीव्स खा गया था फिर ट्री के? कौन हरी पत्तियां खा गया था फिर ट्री के? गोट खा गई थी, यानी बकरी खा गई थी उसकी पत्तियां सारी। नेक्स्ट है the golden leaves were stolen. जो सोने की पत्तियां थी वो चोरी हो गई थी। नेक्स्ट है due to the wind the glass leaves were broken. हवा की वजह से जो शीशे वाली पत्तियां थी वो टूट गई थी। ग्लास लीव्स कहते हैं शीशे वाली पत्ती। ये चीज़ बच्चों आपको तब समझ आएगी जब आप स्टोरी पढ़ लोगे, और स्टोरी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उस पे जाके स्टोरी पढ़ सकते हो, सुन सकते हो, या फिर मेरे या फिर मेरे चैनल पर जाके भी ये स्टोरी देख सकते हो। तो बच्चों ये थी हमारी क्लास फोर्थ की इंग्लिश की वर्कशीट फोर। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी हम वीडियोस डालें आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जाए।